आप सभी के एग्जाम पास आ रहे हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी को पता है कि आपके एग्जाम पास में आ रहे हैं और आपके चेहरे से भी दिख रहा है, थोड़े से वरीड हो, थोड़े से टेंशन में हो, पेट में गुड़गुड़ शुरू हो गई कि एग्जाम पास में आ रहे हैं, पता नहीं क्या होगा। जब सेशन की शुरुआत हुई थी आपने पूरा सोचा था, ठान लिया था इस बार टॉप करना है, ठान लिया था इस बार Topper को बीट करना है, ठान लिया था कि इस बार 95% मार्क्स लेके आने हैं। लेकिन जब गाड़ी यहाँ तक पहुँची, यानी कि अब 40 डेज़ के आसपास आपके एग्जाम से बाकी हैं, तो थोड़े से आप टेंशन में हो, थोड़े से प्रेशर में हो, नेचुरल है, सबके साथ ऐसा होता है, इसे बोलते हैं एग्जाम फियर। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं कि हम वरीड हैं और उसके बाद सॉल्यूशन हो जाएगा। वरीड हैं तो हमें सोचना है कि हम वरीड क्यों हैं। आप वरीड हो, आपकी रिवीजन कैसे होगी। वरीड हो, अभी आपके मैथ्स की 2 यूनिट रहती है, वरीड हो अभी तो आपके सोशल साइंस में हिस्ट्री का एक चैप्टर भी तैयार नहीं है, वरीड हो साइंस की भी 2 यूनिट रहती है। रिवीजन तो दूर की बात है, पहले तो आपको फर्स्ट रिवीजन देनी है, सेकंड कब होगी, थर्ड कब होगी। तो यहाँ पर पूरा रायता फैला हुआ है, इस बार रायता फैला हुआ है क्योंकि आपको स्कूल भी जाना है, आपको वर्कशीट पूरी करनी है, आपको असाइनमेंट पूरे करने हैं, आपको प्रोजेक्ट पूरे करने हैं, आपको ट्यूशन्स भी जाना है और एग्ज़ाम ऊपर से अलग। अब रिवीजन कैसे होगा? एग्जैक्ट 40 डेज़ रहते हैं, 40 डेज़ और आपके पास टोटल चैप्टर्स है 80 के आसपास। कैसे होगा ये सब? 2 बार या 3 बार तो रिवीजन होनी चाहिए। जो सबसे इम्पोर्टेंट स्किल होती है किसी भी जो स्टूडेंट होता है, जो Topper बनता है, उसके पास, कि वो टाइम को ठीक से मैनेज करता है। ये जो 40 डेज़ है, जिसने मैनेज कर लिया ठीक से वो बॉस बनने वाला है, जिसने इन 40 डेज़ को ठीक से यूटिलाइज कर लिया वो टॉप करने वाला है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप अब क्लास में कहाँ हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन सा बच्चा टॉप है, कौन सा बच्चा Topper में आता है, कौन सा बच्चा है जो मीडियोकर में आता है, फ़र्क पड़ेगा जो इन 40 डेज़ को ठीक से यूटिलाइज करेगा। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि इन 40 डेज़ में आपको कैसे क्या करना है। अभी भी अगर आपने कुछ नहीं किया, डजेंट मैटर, हम 3 बार सिलेबस को रिवाइज कर सकते हैं इन 40 डेज़ में। अब भी हम बॉस बन सकते हैं, अब भी हम क्लास को टॉप कर सकते हैं। तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो Time Management होती है, लेकिन हमें एग्जैक्टली पता नहीं होता कि हम टाइम को कैसे मैनेज करें। तो आज हम डिस्कस करेंगे आप सभी के अकॉर्डिंग, आपके लेवल के अकॉर्डिंग कि कैसे हमें रिवीजन करनी है, किस तरीके से इन 40 डेज़ को लेकर के चलना है कि हमारा 3 बार एटलीस्ट 3 टाइम्स हमारा सिलेबस वो कवर हो जाए। हो सकता है, ईजिली हो सकता है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम अपने सिलेबस को रिवाइज कर सकते हैं। So hey, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru channel. और आज हम डिस्कस करेंगे Time Management स्किल्स को कि लास्ट 40 डेज की स्ट्रेटजी क्या रहेगी, कि कैसे हम अब भी टॉप कर सकते हैं, आग लगा सकते हैं अब भी। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
सबसे पहले बात आएगी आपके शेड्यूल ऑफ डे की। हम बात करेंगे कि हमें एक दिन में क्या करना है। तो हमारे पास जो स्टूडेंट्स हैं, सभी स्टूडेंट्स हैं, थ्री टाइप्स के स्टूडेंट्स हैं। स्कूल जाने वाले हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल जाते हैं और ट्यूशन भी जाते हैं, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो कहीं नहीं जाते, स्कूल्स भी नहीं जा रहे हैं, ट्यूशन्स भी नहीं जा रहे, सिर्फ घर पर ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं या फिर वो भी नहीं ले रहे, सिर्फ सेल्फ स्टडी चल रही है। तो हम तीनों टाइप के स्टूडेंट्स की बात करेंगे। सबसे पहले आप सभी के पास ट्वेंटी फोर आवर्स है, इतना ही है ना, सबके पास इतने एक बराबर है। सात घंटे सोना ज़रूरी है, वो तो आपको सोना है मतलब सोना है। उसके बाद छः घंटे का आपका स्कूल है और दो घंटे आपके रेस्ट के हो गए, यानी कि ब्रेकफास्ट के हो गए, लंच के हो गए, डिनर के हो गए। सुपर पावर किसी के पास नहीं है, उसमें भी टाइम चाहिए। हम मशीन नहीं है, हम भी इंसान हैं, तो थोड़ा सा तो टाइम लगता ही है इन सब चीज़ों को करने में। तो हमारे पास टोटल हो गए twenty four hours, seven hours sleep, two hours का हमें रेस्ट चाहिए, सिक्स आवर्स आप स्कूल्स में जाते हो, जो कोचिंग जाते हैं जो उसके टू पॉइंट फाइव आवर्स लगा लीजिए, ढाई घंटे उसमें लग जाते हैं। दो ट्यूशन तो जाते ही होंगे, अब दो ट्यूशन जाते हैं तो उसमें भी क्लासेस चेंज में या फिर दो अलग अलग जगह है तो ढाई घंटे कम से कम मान के चलिए। अब सोचिए कितना टाइम हो गया, thirteen plus two fifteen plus two point five, सत्रह घंटे से ज़्यादा टाइम हो गया, यानी कि साढ़े साढ़े सत्रह घंटे हमारे लग गए इसी शेड्यूल में। कितना टाइम बचा, साढ़े छः घंटे। तो ये बच्चे जिनके पास साढ़े छः घंटे है वो रेड जोन में आते हैं, यानी उनको स्कूल भी जाना है, उनको कोचिंग क्लासेस भी अटेंड करनी है। तो ये पहला ग्रुप है जो स्कूल जाता है और कोचिंग दोनों चीज़ें करता है, उनके पास सेल्फ स्टडी के लिए सिर्फ साढ़े छः घंटे है। ये किस जोन में आ रहे हैं, रेड जोन में आ रहे हैं, जिनके लिए थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करने की ज़रूरत है, थोड़ी सी फोकस ज़्यादा करने की ज़रूरत है कि वो ठीक से अपना रिवीजन कर पाए। उसके बाद दूसरे स्टूडेंट्स आते हैं जो स्कूल तो जाते हैं लेकिन ट्यूशन्स नहीं जाते, कोचिंग क्लासेस नहीं जाते, उनके पास टाइम नाइन आवर्स है, यानी कि उनके पास थोड़ा सा टाइम ज़्यादा है, तो वो ऑरेंज जोन में आते हैं, यानी कि उनके लिए हम इन फोर्टी डेज़ की बात करें तो रिवीजन करना थोड़ा और ईजी हो जाएगा। उसके बाद तीसरे टाइप के स्टूडेंट्स हैं जो ना स्कूल जाते हैं ना कोचिंग क्लासेस जा रहे, तो उनके पास फिफ्टीन आवर्स है, यानी कि वो मज़े से टॉप कर सकते हैं, आराम से, बहुत आराम से टॉप कर सकते हैं। फोर्टी डेज़ मतलब फोर्टी डेज़ हैं, बहुत ज़्यादा है। तो ये तो बात हुई कि आपको अपने पास टाइम है कितना है, उसको हमने देखा कि अगर आप स्कूल ट्यूशन जा रहे हो तो आप रेड जोन में हो, आप अगर कोचिंग नहीं जा रहे हो, स्कूल जा रहे हो तो आप ऑरेंज जोन में हो, अदरवाइज आप ग्रीन जोन में हो। तो यहाँ पर हमने टाइम को हमारे पास कितना है वो हमने देखा। अब ये कि जो स्कूल जा रहे हैं इस टाइम को हमें मैनेज क्या करना है। पहली चीज़, जो स्कूल जा रहे हैं उनके लिए ज़रूरी है कि आप अपने टाइम को यूटिलाइज़ कीजिए।
अगर आपको टॉप करना है, अगर आपको 95 परसेंट लेना है, 90 परसेंट लेना है, उसको क्रॉस करना है, अपने स्कूल के टाइम को यूटिलाइज़ कीजिए। वैकेंट पीरियड है उसमें अपने असाइनमेंट पूरी कीजिए, वैकेंट पीरियड में आप अपने प्रोजेक्ट वर्क को पूरा कीजिए। वैकेंट जो पीरियड है आपका वहाँ पे आप इंग्लिश को रिवाइज़ कीजिए, वहाँ पे आपका सिक्स जो एडिशनल सब्जेक्ट है उसको रिवाइज़ कीजिए, आप हिंदी को रिवाइज़ कीजिए। यानी कि वो सब्जेक्ट्स जिनमें आपका इंटरेस्ट है, जिनमें आपको ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर उन कार्यों को पूरा कीजिए, उन वर्क को निपटा डालिए। दूसरा, आप अपने रिटर्न टास्क है वो घर पे लेके नहीं आओगे, बिल्कुल भी नहीं लेके आओगे, क्योंकि छः घंटे ऑलरेडी आप स्कूल जा रहे हो, तो वहीं पे वो सब कुछ करना है। क्योंकि छः घंटे इसलिए कि आपका अगर स्कूल आवर्स कम भी हैं, कुछ घंटों के लिए कम भी है कुछ स्टूडेंट्स का, तो भी ये कि आप आने जाने में टाइम को वेस्टेज करें, तो छः घंटे तो आपके गए। तो आप अपना रिटर्न असेसमेंट जो भी है वो यहाँ नहीं लेके आओगे घर के ऊपर। और दूसरा ये है कि आप अपने टाइम को यूटिलाइज़ कीजिए अगर आपको एक्चुअली में ही टारगेट अचीव करना है। दूसरा, अगर आप कोचिंग जा रहे हो, भाई कोचिंग जाना छोड़ दीजिए। मान लीजिए आपको फिजिक्स वाली मैडम बोलती होगी, साइंस वाले टीचर बोलते होंगे कि भाई इंपॉर्टेंट टॉपिक तो अभी रहते ही हैं, रहने दीजिए। फ्रेंड्स भी कहते होंगे कि लास्ट तक जाएंगे, लास्ट में हमारे सारे इंपॉर्टेंट बताने वाले। जो कोचिंग क्लासेस है वो लास्ट तक चलती रहेगी, लास्ट तक कहेंगे इंपॉर्टेंट रिवीजन करने वाले हैं, लेकिन भाई लास्ट तक भी अगर टीच करते रहे ना तो कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि अब आपकी बारी है, आपको आउटपुट देना है। आप चाहे दो साल किसी सिलेबस को पढ़िए, कुछ नहीं होने वाला। होगा तब जब आप करोगे। आपने पूरे साल पढ़ लिया, कोचिंग क्लासेस जाए, एक आध चैप्टर रहता तो यूट्यूब से कर लीजिए, कहीं से भी कर लीजिए, सेल्फ स्टडी कीजिए, लेकिन कोचिंग नहीं जाना है अगर आप अपनी स्टडी को लेकर के सीरियस हो। क्योंकि कोचिंग क्लासेस का मतलब ये है कि आपके एग्जाम डेज तक भी चलेगा, एग्जाम के बीच में ब्रेक होगा तब भी बोला जाएगा कि आप आ जाइए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको रिवाइज करवाए जाएंगे, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो डिस्कस किए जाएंगे, वो आपके डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपके डाउट्स तब क्लियर होंगे जब आप पढ़ोगे, वरना आपके डाउट्स वो क्लियर नहीं होने वाले, आपके डाउट्स ऐसे ही रहने वाले। तो आप अपनी कोचिंग क्लासेज है उसको बंद कर दीजिए, ओके। उसके बाद आप एक दिन में, यानी कि पर डे है, पर डे में आप वन आवर के लिए सोना शुरू कर सकते हो। सोना शुरू नहीं कर सकते हो, आपको सोना है, स्लीप टाइम लेना है आपको। सोना इसलिए क्योंकि टायर्ड फील करोगे आप जब स्टडी का थोड़ा सा प्रेशर लोगे इन फोर्टी डेज़ के लिए, तो सेवन आवर्स प्लस वन आवर्स, यानी कि हम एट आवर्स की अपनी स्लीप को पूरा कर सकते हैं। तो एक घंटे के लिए आप डे में सोने की कोशिश कर सकते हो। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो मॉर्निंग बर्ड्स है, सुबह जल्दी उठ जाते हैं। वहाँ पे अगर आप एक घंटा यूटिलाइज़ करें तो अच्छी बात है, आप जल्दी उठ रहे हो तो एक घंटे के लिए आप दिन में भी अपने लिए टाइम निकालिए, इस मशीनरी को थोड़ा ठंडा होने दीजिए।
साथ ही साथ आपको एक और टिप्स याद रखना है कि don't study for more than two hours continuously. दो घंटे से ज़्यादा आप बुक लेकर के नहीं बैठोगे, चाहे कितना ही प्रेशर है, चाहे कितना ही आपको 99% स्कोर करना है, क्योंकि ब्रेन है वो वर्क करना बंद कर देता है, उसकी स्पीड स्लो हो जाती है। हमने एक वीडियो में डिस्कस किया था Pomodoro technique. Pomodoro technique means हमें एक घंटे में 50 मिनट के बाद 10 मिनट का ब्रेक लेना है। 10 मिनट का ब्रेक मतलब ब्रेक, हमने वो जगह जहाँ पर हम बैठे हैं वहाँ से उठ जाना है, पानी पीजिए, म्यूजिक सुनिए, कुछ भी कीजिए, 10 मिनट का ब्रेक लीजिए। तो इससे हम कंटिन्यूसली इन डेज में अपनी प्रोडक्टिविटी को, अपने माइंड को अलर्ट रख सकते हैं। अदरवाइज़ क्या होगा, हमने पहले जो 30 मिनट में वर्क किया 30 मिनट्स के अकॉर्डिंग ही वर्क किया, अगले जो 30 मिनट्स में हम 25 मिनट्स का वर्क करेंगे, ऐसे हमारी जो कैप, जो कैचिंग पावर है वो धीरे धीरे कम होती जाती है। तो इसलिए हमें दो घंटे से ज़्यादा स्टडी कंटिन्यूसली नहीं करनी है किसी भी तरीके से। उसके साथ साथ आप अपनी एक और चीज़ कर लीजिए 40 डेज से पहले कि आप अपनी बुक्स को फाइनलाइज कर लीजिए, अपनी हेल्प बुक को फाइनलाइज कीजिए कर लीजिए, अपने नोट्स को फाइनलाइज कर लीजिए, क्योंकि ये कंपटीशन नोट्स इकट्ठा करने का नहीं है कि भाई फाइनल एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं, नोट्स मैं उसको भी ले आऊँ, उस अकेडमी के भी ले आऊँ, उसने भी दिए हैं, फ्रेंड्स ने भी दिए हैं, हेल्प बुक मेरे पास ए भी हो गई, बी भी हो गई, सी भी हो गई। तो ये फाइनलाइज कर लीजिए कि आपको कौन सी हेल्प बुक पढ़नी है, कौन से नोट्स पढ़ने हैं, आपको किसी यूट्यूब चैनल से अगर रिवाइज़ करना है कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट तो वो भी डिसाइड कर लीजिए, क्योंकि टाइम वेस्टेज का ये आपके पास बिल्कुल ही टाइम नहीं है कि आप टाइम थोड़ा सा है उसको भी अगर वेस्टेज करोगे, अच्छा एक चैप्टर इससे किया जाए, एक चैप्टर उससे किया जाए, तो ऐसा नहीं करना है। सारी बुक्स एक ही जैसी होती है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा। तो ये सब कुछ हमें पहले करना है। अब बात आती है कि हम इन 40 डेज़ को कैसे यूटिलाइज करेंगे, कैसे हमें रिवीजन करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपके टोटल चैप्टर्स की। तो आपके पास ऑलमोस्ट 80 के आसपास चैप्टर्स होंगे, ऑलमोस्ट 80 चैप्टर्स होंगे आप सभी के पास, और हमारे पास डेज हैं 40। ओके, और यहाँ पर हमें रिवीजन करनी है 3 टाइम्स एटलीस्ट, 3 बार रिवीजन करनी है। तो सोचिए कितना ज़्यादा प्रेशर होगा हमारे ऊपर, कैसे हम अपने टाइम को यूटिलाइज करेंगे। तो सबसे पहले हमें फर्स्ट 20 डेज़ का एक शेड्यूल बनाएंगे जिसमें हमें पहली रिवीजन करनी है, क्योंकि ये जो हमारी फर्स्ट रिवीजन होगी उसमें थोड़ा सा टाइम हम एक्स्ट्रा देने वाले हैं। तो इसमें फर्स्ट रिवीजन हमें 20 डेज़ में करनी है, यानी कि 20 डेज़ फ्रॉम नाउ, आज से जो आपके 40 डेज़ रहते हैं उसमें से। तो 20 डेज़ में, फर्स्ट 20 डेज़ में हम क्या करेंगे कि 4 chapters in three four days to one subject, यानी कि इसमें या तो हम 4 चैप्टर करेंगे एक दिन में, अगर आपको ऐसे डिसाइड करना आपके ऊपर डिपेंड करेगा क्योंकि आपका अपना पैटर्न हो सकता है, या तो आप कीजिए 4 चैप्टर्स इन ए डे, एक चैप्टर आपने मैथ्स का किया, एक साइंस का किया, एक सोशल साइंस का किया, एक आपने इंग्लिश का किया या हिंदी का किया, ऐसे आप डिसाइड कीजिए, क्योंकि तब आपके 20 डेज़ में 80 चैप्टर्स हो सकते हैं। या फिर आप 3 टू 4 डेज़ एक सब्जेक्ट को लगाइए।
ये बेस्ट वे है। अगर आप ऐसे करते हो कि थ्री फोर डेज़ के लिए एक सब्जेक्ट के पीछे लग जाइए और उसको निपटा करके ही छोड़िए, तो इसके साथ साथ हमें हर सब्जेक्ट का इन ट्वेंटी डेज़ में एक सैंपल पेपर भी सॉल्व करना है। सैंपल पेपर मतलब हमें कॉन्फिडेंस देगा, कॉन्फिडेंस देगा कि सब कुछ हमें आता है, ऐसा कुछ भी नहीं, एग्जाम बहुत ईजी आने वाला है। थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा और हमारी एनर्जी को बूस्ट करेगा ये। लाइक that वे फूड, जो ब्रेन फूड होते हैं ना, वैसे ये ब्रेन फूड है, हमारे ब्रेन को मोटिवेट करेगा कि हमें सब कुछ आता है। तो हमें क्या करना है, मैथ्स को फाइव डेज़ देने हैं। फाइव डेज़ मतलब फाइव डेज़ में हमें मैथ्स को निपटाना है। तो फाइव डेज़ आप फिक्स कर लीजिए शेड्यूल कि कौन से फाइव डेज़ है। कंटिन्यूस फाइव डेज़ दे सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं कंटिन्यूस फाइव डेज़ देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, तो आप वन डे मैथ्स को दीजिए, सेकंड डे किसी और सब्जेक्ट को दीजिए, थर्ड डे मैथ को दीजिए, आप ऐसे कर सकते हो, मैथ्स के साथ चल सकते हो। तो फाइव डेज़ हमें मैथ्स के ऊपर लगाने हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारी प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, काफ़ी सारे डाउट्स भी होंगे, तो फाइव डेज़ में हो जाएगा ना, ईजिली हो जाएगा, सबका हो जाएगा। फाइव डेज़ आप कर सकते हो। उसके बाद सोशल साइंस की बात करते हैं, सिलेबस काफ़ी लेंथी होता है, हिस्ट्री में पर्टिकुलरली थोड़ा लेंथी है, आपकी ज्योग्राफी में थोड़ा सा आपको ज़्यादा टाइम चाहिए, तो यहाँ पे हम फोर डेज़ लगाएंगे। वन पॉइंट फाइव डेज़ आप हिस्ट्री में लगा सकते हो, वन पॉइंट फाइव डेज़ के साथ साथ आप वन डेज़ ज्योग्राफी में लगा सकते हो, और थोड़ा सा आपका पोल साइंस और इको है, काफ़ी इसी ईजी है, तो उसमें आप वन पॉइंट फाइव डेज़ में दोनों को निपटा सकते हो। तो यहाँ पर आप फोकस कर सकते हो। आप जो स्टूडेंट्स मेरी आर्मी है, मेरे साथ जुड़े हैं, तो उनको पता है कि दो दिन में हम सोशल साइंस कर सकते हैं। हम एम आई क्यू की सीरीज़ लेकर के आए जिसमें सब कुछ हमने निचोड़ डाला है, तो आप वहाँ से कर सकते हो, कैसे भी कीजिए, लेकिन फोर डेज़ में आपको रिवीजन करना है। ओके, उसके बाद हमें फोर डेज़ लगाने हैं साइंस के लिए। साइंस के लिए four days more than enough है, उससे ज़्यादा लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि हमारे यूनिट तो काफ़ी है, लेकिन छोटी-छोटी यूनिट है, बेसिक यूनिट है, तो वहाँ पे ज़्यादा टाइम आपका नहीं लगने वाला है। अगर इनमें से आपको लगता है कि किसी भी सब्जेक्ट में आपका सिलेबस थोड़ा जल्दी हो रहा है, प्रिपरेशन पहले से है, तो आप दूसरे सब्जेक्ट को इंटरचेंज कर सकते हो, इतने तो मैच्योर हो, आप कर लोगे। उसके बाद इंग्लिश के लिए आपको थ्री डेज़ देने हैं। थ्री डेज़ क्योंकि काफ़ी सारे ग्रामर के टॉपिक है, काफ़ी सारे आपके राइटिंग स्किल्स में है, चैप्टर्स भी काफ़ी सारे हो जाते हैं, तो यहाँ पर आप थ्री डेज़ में ईजिली कर पाओगे। और आपको टू डेज़ देने हैं हिंदी को, और एडिशनल सब्जेक्ट को आप देने वाले हो टू डेज़। हो गए हमारे ये ट्वेंटी डेज़। इसका शेड्यूल फिक्स कर लीजिए कि कौन सी डेट को कौन से चैप्टर या कौन से सिलेबस को आप करने वाले हो। ये आपको करना, अपने अकॉर्डिंग करना, अपने मूड के अकॉर्डिंग करना, अपने स्टडी के प्लान के अकॉर्डिंग करना है, ऐसे ही करना है। लेकिन कंटिन्यूस में ये याद रखिए कि आपने मैथ्स किया तो अगर आप कंटिन्यूस फाइव डेज़ कर रहे हो तो उसके बाद बीच में हिंदी लेके आइए, सोशल साइंस कर रहे हो तो उसके बाद एडिशनल सब्जेक्ट लेके आइए, उसके बाद साइंस को कीजिए। तो ऐसे आपको करना है, ऐसा नहीं कि आप मैथ्स के बाद साइंस और साइंस के बाद सोशल साइंस ऐसे कंटिन्यू करोगे तो थोड़ा सा टायर्ड फील करोगे, थोड़ा सा बोर्ड फील करोगे, आपको लगेगा कि ये शेड्यूल हमसे फॉलो नहीं होगा।
तो अभी ये आपके डेज रहेंगे। फर्स्ट ट्वेंटी डेज में हम फर्स्ट रिवीजन करने वाले हैं, सभी चैप्टर प्लस हमारे फाइव सैंपल पेपर हम करेंगे। क्लियर? कैसे भी करके, यानी कि फाइव डेज़ का अलार्म सेट कर लीजिए। आपको फोर डेज़ का सब्जेक्ट है तो फोर डेज़ का अलार्म सेट कर लीजिए कि हमें करना है, मतलब करना है, क्योंकि इस बार हमें छोड़ना नहीं है, इस बार हमें फोड़ना है, हमें टॉप करना है, हमें Topper को बीट करना है। तो आपको क्या करना है, अपना शेड्यूल फिक्स करना है कि कब कौन से डेज़ को आप करने वाले हो। और ये याद रखिए, ये आप करने वाले हो अपने स्कूल के साथ, ये आप करने वाले हो। अगर कोचिंग जा रहे हो तो छोड़ दीजिए, अगर जा रहे हो फिर भी ज़रूरी है, घर वाले नहीं मान रहे तो उसके साथ भी करना है, क्योंकि इस बार हमें हारना नहीं है, इस बार हमें मानना नहीं है, इस बार हमने ठान लिया तो ठान लिया है। ओके, तो ये फर्स्ट रिवीजन आपको निपटानी है ट्वेंटी डेज़ में। अब हमारे पास रह गए ट्वेंटी डेज़ और एग्जाम के। अब उसमें हमें क्या करना है कि नेक्स्ट जो हमारा ट्वेंटी वन से थर्टी डेज़ का टेन डेज़ का शेड्यूल होगा, उसमें हम दोबारा से एक रिवीजन शुरू करेंगे। यानी कि इन टेन डेज़ में नेक्स्ट जो टेन डेज़ है उसमें हम सेकंड रिवीजन निपटाने वाले हैं। इस बार क्योंकि हम पहले रिवीजन कर चुके हैं तो इस बार हम क्या करेंगे, या जो टेन डेज़ में हमें कवर करना है सिलेबस को, तो हम टू या थ्री डेज़ देंगे पर सब्जेक्ट को, और पर सब्जेक्ट का एक सैंपल पेपर और सॉल्व करेंगे। यानी कि इस बार जो सैंपल पेपर सॉल्व करोगे वो ईजी हो जाएगी, क्योंकि आपने पूरा सिलेबस निपटा लिया तो राइट करने की जरूरत नहीं है। आप एम सी क्यूज़ देखिए, उसमें से आप थ्री मार्क्स के देखिए, फाइव मार्क्स के देखिए, जो आपको थोड़ा सा टफ लगे उसकी राइटिंग में यानी कि रिटर्न प्रैक्टिस आपको करनी है। ओके, तो यहाँ पर आप मैथ्स को थ्री डेज़ दोगे, वहाँ पे हमने फाइव डेज़ दिए थे। सोशल साइंस को, एसएस को आप देने वाले हो two days, two days more than enough रहेंगे सेकेंड रिवीजन के लिए। साइंस को आप टू डेज़ देने वाले हो, इंग्लिश को वन डे, हिंदी को वन डे और एडिशनल सब्जेक्ट को एक दिन देने वाले हो। तो यहाँ पर हम टेन डेज़ में अपनी कंप्लीट सेकेंड रिवीजन को, जो हमारा सेकेंड बैच होगा रिवीजन का, उसको कंप्लीट करेंगे, निपटा डालेंगे। तो ये हो गए हमारे, अब एग्जाम के डेज़ रह जाएंगे ओनली टेन। तो उसके बाद हमें जो डे थर्टी वन टू थर्टी फाइव है उसमें हम दोबारा से यानी कि थर्ड हम रिवीजन देने वाले हैं। और थर्ड रिवीजन का मतलब है कि हम एक डे एक सब्जेक्ट को देंगे, one day for one subject, one day for maths, one day for science, one day for social science. और इसमें हम फोकस करेंगे डिफ़िकल्ट या फिर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर। आपको लगता है जैसे आप सोशल साइंस कर रहे हो, आपको लगता है कि आपका हिस्ट्री पे थोड़ा सा गड़बड़ है, आपको लगता है कि ज्योग्राफी का चैप्टर रहता है, आपको इंग्लिश में लगता है कि राइटिंग स्किल्स पे फोकस करना, आपको मैथ्स में लगता है कि सिक्स्थ या सेवन्थ यूनिट आपको तैयार करनी है, तो सिर्फ उन्हीं के ऊपर फोकस करने वाली है, यानी कि बाकी चीज़ें आपकी रिवाइज है। जो चीज़ें आपको लग रहा है कि थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है, आपको लगता है कि इसमें से ये इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ पर आप फोकस करोगे। वन डे मतलब बहुत होगा आपके लिए। उसके बाद ये हमारा हो गया थर्ड रिवीजन।
उसके बाद डे थर्टी सिक्स और थर्टी सेवन जो होगा उसमें हम ये जो टू डेज़ हम अपने वीक सब्जेक्ट को देने वाले हैं, क्योंकि इस बार लड़ाई आर पार की है, आपको 95 परसेंट लेने मतलब लेने हैं। 95 परसेंट क्यों, 99 के लिए जाइए, 100 के लिए जाइए। तो उसमें आप इन टू डेज़ में अपने वीक सब्जेक्ट जिसमें भी आपको लग रहा है कि थोड़ा सा तन डोला मन डोला है, थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, तो उस पर फोकस कीजिए। साथ ही साथ आपके कुछ डाउट्स होंगे उन पर फोकस कर सकते हो, साइंस में हो, इंग्लिश में हो, मैथ्स में हो, सोशल साइंस में हो, जहाँ पर भी है। उसके बाद डे थर्टी एट यानी कि हमारे एग्ज़ाम से तीन दिन पहले, एग्जैक्ट थ्री डेज़ पहले, तब आप अपने फाइनल एग्ज़ाम की तरफ चलोगे। और एक चीज़ याद रखनी है कि इन बिटवीन जो भी आपके स्कूल एग्ज़ाम हो रहे हैं, क्लास टेस्ट हो रहे हैं, पीरियोडिक टेस्ट हो रहे हैं, मिड टर्म हो रहे हैं, जो भी एग्ज़ाम चल रहे हैं, उनको सीरियसली लेना है। उनको सीरियसली लेना मतलब आपको अपना हंड्रेड परसेंट उनमें देना है, लेकिन आप अपने रिवीजन को चलते रहने दीजिए, क्योंकि वहाँ पे कुछ भी नहीं आने वाला, रॉकेट साइंस नहीं आने वाली कि आपको वहाँ पर जाकर के बनाना है कि मार्क्स के लिए, मिशन मार्क्स के लिए कुछ आपको बताना है, ऐसा नहीं है। सिलेबस जो आप रिवीजन कर रहे हो वही तो पूछा जाएगा ना, तो आपकी ऑटोमेटिक रिवीजन चल रही है, उसी के अकॉर्डिंग आप अपने जो सिलेबस है, एग्जाम है, उसको दे आइए, कुछ अलग करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये आपका शेड्यूल रहेगा। होपफुली अगर आपने इन शेड्यूल को, इस शेड्यूल को फॉलो कर लिया, आपने ठीक से इन फोर्टी डेज़ को आपने यूटिलाइज़ कर लिया, इस बार टॉप आप करने वाले हो, इस बार आप छाने वाले हो, इस बार उस Topper को आप बीट करने वाले हो जो आपको बोलते हैं कि टॉप तो हम ही करेंगे। लेकिन इस बार चैलेंज कीजिए उनको और इस बार Topper को बीट कर दीजिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये शेड्यूल है वो अच्छे समझ में आया होगा और अपने अकॉर्डिंग इसमें थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो। फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। एक और वीडियो हमने कुछ दिन पहले पोस्ट की थी, पब्लिश की थी आपके ही अकॉर्डिंग, एग्जाम सिर पर है और पढ़ाई जीरो, यानी एग्जाम पास में आ चुके हैं और पढ़ाई अब भी हमारी जीरो है, तो क्या अब भी कुछ किया जा सकता है? हाँ, अब भी टाइम है, अब भी आप बहुत कुछ कर सकते हो। क्या कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, क्या करना होगा, वो सब कुछ हमने इस वीडियो में भी डिस्कस किया है। तो अगर आपको ये शेड्यूल अच्छा लगा कि आपको लग रहा है कि हाँ शेड्यूल है, इसके अकॉर्डिंग हमारी रिवीजन हो जाएगी, तीन बार रिवीजन भाई बहुत होती है, तो उसके अलावा भी आपका थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है, आपको लग रहा है कि नहीं कॉन्फिडेंस नहीं है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और आज का ये एपिसोड हमारा Time Management का जो शेड्यूल है, ये अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.